तो यार हम सब अलग-अलग circuits में अलग-अलग तरह के registers का use करके अपने components में होने वाले current के flow को control करते हैं बट क्या आप जानते हो कि आप सिर्फ एक pencil और paper का use करके अलग-अलग values के registers को बना सकते हो एंड एक multimeter का use करके उनके values को measure भी कर सकते हो सो आज के इस वीडियो में हम देखिए कैसे आप एक pencil और paper का use करके अलग-अलग values के registers को बना सकते हैं एंड एक multimeter का use करके उनके values को भी measure कर सकते हैं कर सकते हैं कर दो कर दो कर दो लुट प्राइब ओ झुचपको बोर्फ नियाैजन झाल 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 तो यार बस आचके इस वीडियो के लिए इतना ही अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कर दो एंड चैनल को कर दो सब्सक्राइब क्योंकि मैं इस चैनल में कुछ ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूं झाल